नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का Samachar kyari में। आज हम मौजूद हैं बादली के मेन बस स्टैंड पे, जहां पिछले लगातार 5 दिन से आमरण अनशन चला हुआ है, जो अनिश्चित काल के लिए है। इनकी मांग है कि बादली से नगरपालिका को हटाया जाए, जिसमें 3 गांव के बादली, पासोर और एमपी माजरा के लोगों ने यहां पर धरने पर बैठकर अपनी मांग को मनवाने के लिए अनिश्चितकालीन धरने की शुरुआत की है। हमारे साथ गांव के ग्रामीण लोग हैं, सभी से बात करेंगे, सिलसिलेवार सभी से बात करेंगे। पहले बात करते हैं, हमारे साथ होशियार सिंह गुलिया जी हैं दरियापुर से। जी, आज जो ये आप यहाँ पे पहुँचे हैं इस आंदोलन पर, क्या कहेंगे?
कहेंगे क्या जी, हमारी तो एक ही मांग है, नगर पालिका रद्द होनी चाहिए। और यही जिस दिन नोटिफिकेशन आया था उस दिन भी यही थी और आज भी यही है। अब हर आदमी इसके साथ जुड़ गया, हमारी और हिम्मत बढ़ गई, इसको कोई नहीं चाहता।
तो ये जो विरोध हो रहा है इसका, इसके पीछे क्या मेन कारण है जो जिसके लिए इसका विरोध हो रहा है?
मेन कारण तो बहुत ज़्यादा है, और अगर गांव वाइज बताऊं तो पास और के एक रसोई का और एक छोटे से तूड़े के उबरे का उसका तो नोटिस, और जो दस दस बीस बीस हज़ार लंबे वर्ग मीटर के जो गोडाउन है उनका कोई टैक्स नहीं। तो हमारे साथ तो नाइंसाफी है ये। अब पता नहीं हमें ही भगाना चाह रहे, क्या बात है। और अब जो ये मवेशियों के नोटिस वो कैलकुलेशन हो रही है ना, मेरे ख्याल में दस पाँच दिन में वो भी नोटिस दे देंगे कि सभी डंगरों को भी लेकर तुम ये गांव और ये छोड़ दो सब एरिया। तो मुश्किल से अपने पशुधन से गुजारा किया करते, उसको भी छीनना चाह रहे हैं। तो ये विकास की बात कुछ नहीं है, ये तो यूँ है कि किस बहाने से भागे, किस किस चीज़ से नाराज़ हों, वही हमारे साथ करते आ रहे हैं। और सेक्रेटरी म्यूनसिपल कमेटी ने एक चिट्ठी भी जारी कर दी तहसीलदार के नाम कि जब तक म्यूनसिपल कमेटी का नो ड्यूज नहीं ले लें तब तक कोई रजिस्ट्री नहीं की जाए तीनों गांव की। और फिर साथ चिट्ठी में ये भी लिख रखा है कि हमारा पोर्टल अभी शुरू नहीं हुआ है। भाई तुम्हारा पोर्टल शुरू हुआ है तो नो ड्यूज कहाँ से लें, तो तब तक डिस्ट्रिक्ट टाउन प्लानर से लो। तो हमारी तो तीन गांव की रजिस्ट्री के लिए भी इतने वो कर दिए, तो हमें यही भरोसा नहीं कि ये कुछ दिन बाद में ये कहेंगे कि रोटी खाओ तो पहले यहाँ कमेटी में दिखा के जाओ क्या क्या खा रहे हो। हम इससे बिल्कुल इसके खिलाफ हैं और इसको नहीं चाहते, ये रद्द होनी चाहिए, भंग होनी चाहिए।
जी, नगर पालिका के विरोध में आसपास के गांव के लोगों ने भी आकर अपना समर्थन दे दिया है बादली एमपी और पासो एम पासोर को। आप बात करते हैं, हमारे साथ हेमल पहलवान जी है। जी, क्या कहेंगे आज के इस धरने को लेकर आसपास के गांव के लोगों ने भी धरने को समर्थन कर दिया है?
देखो, सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं जो आप हमारी आवाज़ आगे तक ले जा रहे हैं। उसके बाद हमको पूरे तीसे का, गुड़िया खाप तीसे का समर्थन यहाँ मिल रहा है और सभी यहाँ धरने पे आते हैं और ये सभी ये चाहते हैं, क्योंकि ये अकेला बादली पास और, और माजरे की बात नहीं है। यहाँ से आठ सात दस किलोमीटर तक जितने गांव आए, क्योंकि वे भी सब प्रभावित होंगे। सब ने एन ओ सी नो ड्यूज वगैरह लेकर के को रजिस्ट्रियाँ वगैरह जैसे भी होगा सब उनको भी उठाना पड़ेगा इस चीज़ का। अभी तक इसमें इन्होंने एक डेढ़ साल हो गया, हम उस टाइम से ही इसका विरोध करते आ रहे हैं जब शुरू इसकी शुरुआत हुई थी।
और अभी तक इन्होंने क्या किया हमारे लिए? कुछ नहीं किया और ना होगा, क्योंकि इसकी एक तो एक मिसाल अपने नज़दीक में बेरी गांव को सभी कौन नहीं जानता। वो सन छिहत्तर से तहसील बनी हुई, आज तक वहाँ क्या प्रोग्रेस हुई है ये तो आप सबके सामने है। ऐसी यहाँ पर होगी। इन्होंने अभी से पहले साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार रुपये लोगों के लाख लाख रुपए टैक्स भेज दिए हैं। अब इन्हें किया क्या है, हमारे क्या सुविधाएं दी हैं? तो ये सिर्फ एक बरगलाने वाली बात है, लूट खसोट वाली बात है, कुछ नहीं होना है। ये बीस तीस चालीस साल तक ऐसे ही पड़ा रहेगा जैसे बेरी है। और अभी से टैक्स इन्होंने भेज दिए हैं, कल से वसूलना शुरू कर देंगे हैं। तो इसलिए हम इसके बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं और हम नहीं चाहते। हम तो अपना वही पुराना जीवन जो हमारे बाप दादा कई पीढ़ियाँ जो आज तक यहाँ गुजारती चली गई और अच्छे से रहे, उसी तरह से हम भी रहना चाहते हैं। अपने गांव में हम सरपंची का चुनाव चाहते हैं और वही पुरानी वाली हम पंचायत चाहते हैं। हमें इस नगर पालिका को नहीं चाहिए।
जी रणवीर गुलिया जी, कोई आसपास से किसी नेता का या किसी अधिकारी का कुछ आश्वासन मिला हो?
हमारी कल एमपी साहब से बात हुई थी, हमने एमपी साहब से खुद संपर्क करने की कोशिश की थी। एमपी साहब इस माटी के लाल हैं, उनका पैतृक गांव यहीं पे आता है और आउट ऑफ वे जाके नगर पालिका दे दी गई है, उनके गांव को भी शामिल कर लिया गया है। हमने एमपी साहब से बात की थी, शाम ने उनका फ़ोन आया था, हो सकता वो आज धरने पे भी आएँ। उन्हें उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि भाई हम यहाँ पे आएंगे, आपका सहयोग करेंगे और जो जायज़ मांग है उसको आपकी माना जाएगा और हम सीएम साहब से बात करके इस मामले में कार्रवाई करवाएंगे और आप, आपकी मदद करेंगे। ऐसा आश्वासन हमें एमपी साहब की तरफ से मिला है और इन गाँवों को, तीनों गाँव को एमपी साहब की बात पे भरोसा है और उनसे उन पे विश्वास भी है भाई, क्योंकि हमारा अधिकार है जी उन पर, वो हमारे बीच में से हैं, हमारे अपने हैं, इस गुड़िया खाप तीसा के बेटे हैं वो, हमने उनको गद्दी दी है। तो ये थोड़ी है कि जब उनके अपने चाचा ताऊ, अपने भाई यहाँ पे आज 5 दिन से लगातार भूखे पिसाए सड़कों पे बैठे हैं तो वो अपनी गद्दी का स्वाद ले लें, ये कोई ना तो नैतिकता है ना उनका धर्म बनता है। और हमें पूरी उम्मीद है वो इस मामले में हमारी मदद करेंगे, आएंगे और हमारी बात को सीएम साहब तक पहुंचाकर इस सारे जो ये चल रहा है लगातार संघर्ष, इस संघर्ष से छुटकारा दिला के हमारी मांगों को मनवाएंगे।
पिछले पाँच दिन से आप आमरण अनशन पर बैठे हैं, तबीयत कैसी है पहले तो आपकी?
मेरी तो तबीयत अभी बिल्कुल ठीक है जी। ये हमारे प्रधान जी हैं पूर्व में पासोर से, इनकी हालत पिछले तीन दिन से ख़राब चल रही है। कल इनको मेडिकल में भी ले जाया गया, वहाँ भी तहसीलदार साहब इनको एडमिट करा के भाग गए कि ये पूरी रात एडमिट रहेंगे, लेकिन फिर इनकी थोड़ा सुधार होते इनको वापस ले आई कमेटी।
कुछ उम्मीद लग रही है आपको धरने को धरने को लेकर?
अब ये हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, ये अगुवाई कर रहे हैं जो ये फैसला।
आप क्या कहेंगे धरने?
भाई ये क्या है, नगर पालिका नहीं चाहिए, वहाँ में पंचायत चुनाव चाहिए।
आइए कुछ और लोगों से भी बात करेंगे। जी क्या कहेंगे आप?
भाई Samachar kyari का बहुत बहुत धन्यवाद हमारा, <clears throat> जो इस तीन गांव की आवाज़ को उठा के और हमारे संघर्ष को सीएम तक और चंदी तक आवाज़ को पहुँचाएँगे। सबसे बड़ा दुख ये है वही नगर पालिका की हमारे के यहाँ कोई सुविधा नहीं है। इसमें हमने बड़ा नुकसान है। हर घर में टैक्स की माध्यम से ये काम चला दिया सरकार ने, हमारे विकास का कोई काम है नहीं। और पूरे गांव का ये फैसला है वही नगर पालिका हमें नहीं चाहिए, ये भंग होनी चाहिए।
जी क्या कहेंगे आज की इसको लेकर?
भाई हमने ना चाहिए ये, हम तो अपनी पंचायत ही रखेंगे, हमने नहीं चाहिए पालिका ये तो सोपा ना यार सरकार हमारे ऊपर, हमने नहीं चाहिए, हम तो अपना पंचायत से ही गुजारा कर लेंगे।